Welcome back to my channel. Bihar सरकार शिक्षा विभाग का एक प्रेस नोट जारी हुआ है। विषय है इसका, बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 की स्वीकृति के संबंध में। राज्य में प्रारंभिक एवं माध्यमिक शिक्षा के प्रभावी प्रबंधन और शिक्षा में गुणवत्ता सुधार के लिए विद्यालय स्तर पर प्रभावी हस्तक्षेप की आवश्यकता है। इन उद्देश्यों की पूर्ति हेतु शिक्षा विभाग बिहार सरकार के नियंत्रणाधीन विद्यालय अध्यापक के नए संवर्गों का गठन किया गया है, जिसकी नियुक्ति सीधे राज्य सरकार के द्वारा आयोग के माध्यम से प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर की जाएगी। अब विद्यालय अध्यापक का संवर्ग राज्य सरकार के नियंत्रणाधीन होगा और वे कर्मी राज्य सरकार के कर्मी होंगे। वर्ष 2006 से अब तक पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय के अंतर्गत नियुक्त शिक्षक भी इसी नियुक्ति प्रक्रिया में भाग लेकर इस नए संवर्ग में आ सकेंगे। बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023 के महत्वपूर्ण बिंदु निम्नवत है, जिसमें पहला है शिक्षा विभाग के नियंत्रणाधीन राजकीय राजकीय बुनियादी विद्यालय, राजकीयकृत एवं प्रोजेक्ट कन्या उच्च विद्यालय में नियुक्त होने वाले विद्यालय अध्यापक का स्तरवार एवं विषयवार अलग अलग संवर्ग होगा। प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय के मूल कोटि एवं स्नातक कोटि के विद्यालय अध्यापक तथा माध्यमिक विद्यालय एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय में विषयवार विद्यालय अध्यापक का अलग अलग संवर्ग होगा और ये सभी संवर्ग जिला स्तर के होंगे। दूसरा है इसमें विद्यालय अध्यापक के सभी पद सीधी नियुक्ति से भरे जाएँगे। इस नियुक्ति द्वारा राज्य सरकार द्वारा चिन्हित आयोग के माध्यम से पात्र अभ्यर्थियों का लिखित परीक्षा के माध्यम से चयन कर इसकी अनुशंसा शिक्षा विभाग को की जाएगी। शिक्षा विभाग द्वारा उक्त अनुशंसा को संबंधित जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी जो इस संवर्ग के विद्यालय अध्यापक के नियुक्ति प्राधिकार होंगे को नियुक्ति हेतु अग्रसारित कर दिया जाएगा। तीसरा, आवेदक को भारत के नागरिक एवं बिहार राज्य का स्थायी निवासी होना आवश्यक है। चौथा, विद्यालय अध्यापक के पद का वेतन आदि राज्य सरकार द्वारा निर्धारित किए जाएँगे। पांचवा, विद्यालय अध्यापक के विभिन्न संवर्गों का पद बल वही होगा जो सरकार द्वारा समय समय पर निर्धारित किया जाएगा। अन्य सेवा शर्तें राज्य सरकार द्वारा निर्धारित की जाएगी। नेक्स्ट है, नियुक्ति हेतु अनिवार्य अर्हता जो है वो है विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु राष्ट्रीय शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता धारित करता हो। विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए अर्हता भारतीय पुनर्वास परिषद के अनुरूप अनुमान्य होगा। राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो, परंतु वर्ष बारह के पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक जो दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होंगे के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होना अनिवार्य नहीं होगा। विषय विशेष के लिए अलग से विशेष अर्हता का निर्धारण समय विभाग द्वारा समय समय पर किया जाएगा। आरक्षण में है, राज्य सरकार के अधीन सीधी नियुक्ति में सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा लागू आरक्षण का प्रावधान प्रभावी होगा, परंतु प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय के मूल कोटि एवं स्नातक कोटि के विद्यालय अध्यापक के पद पर प्रत्येक विषय में न्यूनतम 50 प्रतिशत महिला अभ्यर्थी की नियुक्ति की जाएगी। विषम संख्या रहने पर अंतिम पद महिला अभ्यर्थी के लिए चिन्हित होगा। इस नियमावली के प्रवृत्त होने के बाद प्रथम व्यवहार में विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु आरक्षण बिंदु एक के रोस्टर प्रारंभ होंगे। कोई अभ्यर्थी इस नियमावली के अंतर्गत अधिकतम तीन बार परीक्षा में भाग ले सकेगा। इस नियमावली के अधिसूचित होने की तिथि के पूर्व की नियमावली द्वारा नियुक्त बिहार शिक्षा जिला परिषद, नगर निकाय, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालय के शिक्षक एवं बिहार पंचायत नगर निकाय प्रारंभिक विद्यालय के शिक्षकों का संवर्ग जो है यथावत रहेगा। नगर निकाय संस्था एवं पंचायती राज संस्था अंतर्गत शिक्षकों की नियुक्ति से संबंधित नियमावली जो वर्ष 2006 से 2020 की अवधि में अधिसूचित हुई है, में निहित प्रावधान के तहत इस नियमावली के प्रभावी होने की तिथि के उपरांत कोई नई नियुक्ति नहीं की जाएगी। दीपक कुमार श्री अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग का 10 चार 2023 को ये जारी हुआ है प्रेस नोट। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आगे जो भी अपडेट आता है उससे मैं आप लोगों को अपडेट करूंगी। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।